Hello everyone, welcome back to my channel Sunshine Study. So आज आपको डे 7 कंप्लीट करना है फॉर ESIC UDC 2022 pre exam. Quant में मिसिंग नंबर सीरीज आज आपको करनी है, 5 से 10 क्वेश्चन करने की कोशिश करना है। एज बेस्ड क्वेश्चन करना है, इसका कॉन्सेप्ट क्लियर करो और प्रॉफिट लॉस बेस्ड अगर आप, अ, डीआई कर सकते हो तो उसको भी कंप्लीट करना, क्योंकि कंपटीशन बढ़ रहा है तो हो सकता है last year percentage based DI आई थी और इस बार आपकी profit and loss based DI आ जाए, राइट। तो हमें पहले से प्रिपेयर रहना है। और, अ, एज बेस्ड में जितने भी आपके टाइप ऑफ क्वेश्चंस होते हैं, रेशियो में, अ, एज में आपका रेशियो भी इंक्लूड कर दिया जाता है कई बार, तो जितने भी टाइप ऑफ क्वेश्चंस बन सकते हैं एग्जाम में, सारे टाइप ऑफ क्वेश्चंस आप कंप्लीट करो, ठीक है। टेबल, क्यूब, स्क्वायर ये आपको डेली रिवाइज करनी होती है। इंग्लिश में 2 पीडीएफ इंग्लिश माध्यम की करनी है। कोशिश क्या करो वही पीडीएफ आप करो जो साइंस, टेक, इन्वायरमेंट से रिलेटेड जो एडिटोरियल आते हैं आपके डेली बेसिस पे, और जो आपको लगता है कि हाँ ये एग्जाम में, ऐसे एग्जाम में आ सकता है और उसके अच्छे प्रैक्टिस क्वेश्चंस भी दिए रहते हैं उसमें पीडीएफ में, जैसे error detection, parajumble, cloze test, तो उनको भी साथ साथ में लगा के चला करो। तो आपके एडिटोरियल के साथ साथ जितने सिलेबस की प्रैक्टिस है, टॉपिक्स की प्रैक्टिस है, वो आपके साथ में होती रहती है। बाकी अगर आप बेसिक से पढ़ रहे हो, इंग्लिश का कॉन्सेप्ट क्लियर कर रहे हो, तो टेंसेस का चैप्टर आज कंप्लीट करोगे निमिषा बंसल मैम की क्लासेस का। फ्री यूट्यूब क्लासेस हो रही हैं 50 आवर्स की, तो आप उनको कंप्लीट करो और उसके साथ साथ प्रैक्टिस करो। अगर सब आपको कॉन्सेप्ट आता भी है फिर भी आपके मार्क्स कम आते हैं तो भी मैं बोलूँगी क्लासेस अटेंड करो, क्योंकि कई बार होता है कि हमें, अ, आधी अधूरी नॉलेज होती है जिस वजह से हमारे नेगेटिव मार्किंग हो जाती है। तो अगर आप क्लासेस लोगे तो आपको बेनिफिट खुद में ही देखने को मिलेगा एग्जाम में, राइट। रीजनिंग की अगर मैं बात करूँ तो एज बेस्ड आपको पजल करनी है, जो वेट और एज बेस्ड पजल होती हैं ऑर्डर रैंकिंग की, राइट। तो वो आपका लास्ट ईयर एग्जाम में पूछी गई हैं, तो आपको वो भी सॉल्व करना है, आपको ऑनलाइन मिल जाएंगी। लीनियर सिटिंग अरेंजमेंट करने की कोशिश करना है, डबल सिंगल जो नॉर्थ साउथ में एक दूसरे को देखते हैं, ठीक है, पर्सन अगर बैठे हुए हैं, और अगर आपको सिंगल लीनियर अरेंजमेंट करना है तो उसमें बताया जाता है कि साउथ में बैठे हैं या नॉर्थ में बैठे हैं, तो उस हिसाब से आपको ये भी आज करना है। ये हमने कल भी किया था, लेकिन आज फिर से हम ये चीज़ करेंगे क्योंकि लीनियर सिटिंग अरेंजमेंट आपका एग्जाम में आती ही आती है। मिक्स क्वेश्चन करने की कोशिश करना है, syllogism, inequality, blood relation, direction, distance, ये सारे चैप्टर हम कंप्लीट कर चुके हैं। तो आज अगर, अगर आपको टाइम मिलेगा तो दो दो क्वेश्चन, तीन तीन क्वेश्चन आप सभी टॉपिक के करोगे। जीके की बात करूँ तो जीके में जी ट्वेंटी, एस ट्वेंटी, आपका एस सी ओ, ब्रिक्स, ये सारी जो समिट्स होती हैं वो आज आपको रीड करनी है। इनसे रिलेटेड जितना भी करंट अफेयर आपको आया है इस साल वो आपको रीड करना है। इनकी कॉन्फ्रेंस मीटिंग कहाँ हुई है ये आपको रीड करना है, कौन प्रेसिडेंट थे कहाँ पे ये भी आपको रीड करना है। और इससे रिलेटेड जितनी भी आपके करंट अफेयर है ना, जैसे कि 2022 में इनकी मीटिंग कहाँ पे होनी है, 2023 में कहाँ पे होनी है, 2021 में कहाँ पे हुई थी, तो ये सारी चीज़ें आ जाती हैं एग्जाम में और ये कंफर्म है, इससे एक ना एक क्वेश्चन आएगा, ठीक। अब आता है आपका करंट अफेयर।
इसमें आपको डेली रिवाइज करना है, जिस तरीके से आप पढ़ रहे हो करंट अफेयर। अगर किसी की वीडियो से कंप्लीट कर रहे हो यूट्यूब से तो आप उसको करो। मंथली अगर आप रीड कर रहे हो जनवरी का, <clears throat> जनवरी या दिसंबर का, तो आप वो करो। अगर आप प्रीवियस जो 2021 है उसका कंप्लीट कर रहे हो मंथली बेस पीडीएफ से, तो आप उसका कंप्लीट करो। वो आपके ऊपर है कि करंट अफेयर आपको कैसे करना है, क्योंकि हर किसी का अलग अलग होता है। कोई डेली बेसिस पे करता है, कोई मंथली बेसिस पे करता है, कोई वीकली बेसिस पे करता है, राइट। जिस हिसाब से आपको टाइम मिलता है। लेकिन फालतू चीज़ें मत पढ़ो, जो इंपॉर्टेंट है एग्जाम में आ सकती है वही चीज़ आप पढ़ो। और मैं डेली बेसिस पे आप लोगों को बता देती हूँ क्या क्या एग्जाम में आपका आएगा, ठीक। तो आई होप आज की To Do list आपको पसंद आई हो, इसको कंप्लीट करना एंड आप लोगों को बहुत ज़्यादा बेनिफिट देखने को मिलेगा अपने मार्क्स में इस बार ESIC exam में। और कोशिश करो कि मॉक टेस्ट भी लगाओ संडे टू संडे, या फिर आप वीक में अगर दो बार भी लगाते हो तो वो भी बहुत ज़्यादा है। बट मॉक टेस्ट लगा रहे हो तो उसमें मार्क्स बढ़ाने की कोशिश करो, स्पीड बढ़ाने की कोशिश करो, स्पीड आपकी मॉक टेस्ट से ही आएगी, राइट। सो चलिए इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। अगर To Do list पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, और जो भी ESIC exam के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं उन सभी को ये To Do list शेयर ज़रूर करना। Thanks for Watching.